जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल में। आज के वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए 12 जनवरी का बहुत ही महत्वपूर्ण करंट अफेयर, तो इंडिया करंट अफेयर। तो वीडियो को पूरा अवश्य देखें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी सबसे पहले आपके यहाँ तक पहुंचे। और आपका एमपी का करंट करंट अफेयर जो होता है वह आपका साढ़े सात बजे होता है, सुबह साढ़े सात बजे। तो वीडियो को सभी लोग लाइक कर लें, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी सबसे पहले आपके यहाँ तक पहुंचे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का अपना फर्स्ट क्वेश्चन है, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। भारत ने गणतंत्र दिवस पर किस देश के राष्ट्रपति को मुख्य अतिथि के रूप में आने का न्योता दिया है? तो किस देश के राष्ट्रपति को यह न्योता दिया है? तो आज का फर्स्ट क्वेश्चन है और इसका जो सही आंसर है वह है आपका विकल्प नंबर एक, यहाँ पर राइट आंसर है सूरीनाम। सूरीनाम आपका यहाँ पर राइट आंसर है। यहाँ पर सूरीनाम गणराज्य के राष्ट्रपति हैं चंद्रिका प्रसाद संतोखी और 26 जनवरी 2021 को भारत के गणतंत्र दिवस परेड में मुख्य अतिथि होंगी। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक प्रधानमंत्री कार्यालय से जुड़े सूत्रों से इनकी पुष्टि की गई है कि बता दें कि ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन गणतंत्र दिवस के परेड में बतौर मुख्य अतिथि शामिल होने वाले थे, लेकिन ब्रिटेन में कोरोना वायरस के नए स्ट्रेन से बड़े प्रकोप के चलते उन्होंने अपनी भारत यात्रा रद्द कर दी है। इसके बाद सरकार की ओर से सूरीनाम के राष्ट्रपति को न्योता दिया गया है, जिसे उन्होंने स्वीकार भी कर लिया है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्या है अगला क्वेश्चन यहाँ पर कि देखिए अमेरिका ने किस देश के साथ राजनयिकों के आपसी संपर्क बहाली पर लगे प्रतिबंध को हटा लिए हैं? तो हटा लिए हैं तो आपका यहाँ पर सही आंसर है ताइवान, विकल्प नंबर सी आपका यहाँ पर राइट आंसर है। ताइवान जिन्होंने बताया है उनका सही आंसर है। अमेरिका ने ताइवान के साथ राजनयिकों के आपसी संपर्क बहाली पर लगे प्रतिबंध हटा लिए हैं। इस कदम के बाद अमेरिका के ताइवान से रिश्ते और भी मजबूत होंगे। दरअसल चीन सरकार दावा करती रही है कि ताइवान उसका हिस्सा है। अमेरिका अमेरिकी विदेश मंत्री माइक पोम्पियो ने कहा है विदेश मंत्रालय ताइवान के साथ राजनयिक स्तर पर और अन्य स्तरों पर संपर्क कायम करने पर लगे प्रतिबंध को समाप्त कर रहा है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं क्या है। विश्व हिंदी दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका यह है कि विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? तो यह मनाया जाता है आपका 10 जनवरी को। विकल्प नंबर डी आपका यहाँ पर राइट आंसर है। विकल्प नंबर डी जिन्होंने बताया है उनका राइट आंसर है। विश्व हिंदी दिवस प्रत्येक साल 10 जनवरी को मनाया जाता है। इन दिन भारतीय यह दिन भारतीयों के लिए बेहद खास होता है। इसका उद्देश्य विश्व भर में हिंदी के प्रचार प्रसार के लिए अनुकूल माहौल तैयार करना और हिंदी को विश्व की प्रचलित भाषा के रूप में प्रस्तुत करना है। सबसे पहला विश्व हिंदी सम्मेलन 10 जनवरी 1975 को नागपुर में हुआ था। इस सम्मेलन का उद्घाटन 1975 में तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी जी ने इनका इसका उद्घाटन किया था। अब आपसे यहाँ से एक सबसे बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन बनता है कि प्रथम पहला विश्व हिंदी सम्मेलन कब हुआ था? तो यह हुआ था आपका 10 जनवरी 1975 को। कहाँ हुआ था? नागपुर में हुआ था। इसका उद्घाटन किसने किया था? प्रधानमंत्री, तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी जी ने इसका उद्घाटन किया था। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चार। गुजरात के चार बार के पूर्व मुख्यमंत्री एवं कांग्रेस के किस दिग्गज नेता का चौरानवे वर्ष की उम्र में निधन हो गया है? तो यह जो है गुजरात के चार बार यहाँ के मुख्यमंत्री बन चुके हैं और कांग्रेस के बहुत ही दिग्गज नेता हैं और इनका नाम है माधव सिंह सोलंकी। विकल्प नंबर आपका एक यहाँ पर राइट आंसर है। पूर्व केंद्रीय मंत्री तथा चार बार गुजरात के मुख्यमंत्री रहे वरिष्ठ कांग्रेसी नेता माधव सिंह सोलंकी का 10 जनवरी 2021 को राजकीय सम्मान के साथ अंतिम संस्कार किया गया। माधव सिंह सोलंकी पहली बार 30 साल की उम्र में ही विधायक बन चुके थे और उन्होंने ही गुजरात में लड़कियों के लिए मुफ्त शिक्षा तथा प्राथमिक विद्यालयों में मिड डे मील जो योजना थी इसकी शुरुआत की थी। वह गुजरात में नरेंद्र मोदी के साथ सबसे लंबे समय तक मुख्यमंत्री भी रहे हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, श्रीलंका के किस उनतीस वर्षीय बल्लेबाज ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास ले लिया है? चार विकल्प हैं, क्वेश्चन नंबर पांच है और इसका सही आंसर क्या होगा? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और आपका यहाँ पर सही आंसर है विकल्प नंबर डी, क्या है? सेहान जयसूर्या। सेहान जयसूर्या आपका यहाँ पर सही आंसर है। यहाँ पर देख लें, शीर्ष क्रम के बल्लेबाज सेहान जयसूर्या ने श्रीलंका क्रिकेट से संन्यास ले लिया है। जयसूर्या ने यह निर्णय लिया है अपने परिवार के अमेरिका में बसने का फैसला करने के बाद और सेहान जयसूर्या ने श्रीलंका के लिए वनडे और टी ट्वेंटी मिलाकर कुल तीस मैच खेले हैं। कराची में श्रीलंका के खिलाफ उन्होंने छियानवे रन बनाए थे, जो उनका सर्वोच्च स्कोर था। 2009 से 2020 के बीच कुल 80 प्रथम श्रेणी के मैच इन्होंने खेले हैं। अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल सी I S F के 28वें महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, याद रखना है यह आपके लिए। तो केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल सी I S F के 28वें महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है किसको? सुबोध कुमार जायसवाल। विकल्प नंबर आपका बी यहाँ पर राइट आंसर है।
यहाँ पर देख लें, वरिष्ठ आईपीएस सुबोध कुमार जायसवाल ने 8 जनवरी 2021 को सीजीओ कॉम्प्लेक्स स्थित मुख्यालय में केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल सीआईएसएफ के महानिदेशक डीजी का पदभार इन्होंने जो है ग्रहण किया है। इससे पहले वे मुंबई पुलिस में महानिदेशक के रूप में कार्यरत थे। जायसवाल सीआईएसएफ के अट्ठाईसवें महानिदेशक भी होंगे, यह भी आपके लिए याद रखना है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। और राजेश रंजन की सेवानिवृत्ति के बाद उन्हें बल के डीजी का पदभार दिया गया है। उन्होंने बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन में मास्टर की डिग्री कर रखी है। वे उन्नीस सौ पचासी में भारतीय पुलिस सेवा में शामिल हुए थे और उन्हें महाराष्ट्र कैडर आवंटित किया गया था। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सात है, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। निम्न में से कौन सा भारतीय बल्लेबाज ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ सभी प्रारूपों में सौ छक्के लगाने वाला विश्व का पहला खिलाड़ी बन गया है? विश्व का बन गया है तो भाई कौन है? रविंद्र जडेजा, चेतेश्वर पुजारा, रोहित शर्मा, केदार जाधव। विकल्प नंबर आपका यहाँ पर सी राइट आंसर होगा, रोहित शर्मा आपका यहाँ पर सही आंसर है। भारतीय बल्लेबाज रोहित शर्मा ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ सबसे ज्यादा सभी प्रारूपों में यहाँ पर बताने सही प्रारूपों में सौ छक्के लगाने वाले दुनिया का पहले खिलाड़ी बन गए। हालांकि एक देश के खिलाफ सबसे ज्यादा छक्के लगाने के मामले में वेस्टइंडीज के सलामी बल्लेबाज क्रिस गेल सबसे आगे हैं, जिन्होंने 136 छक्के इंग्लैंड के खिलाफ लगाए हैं। क्रिस गेल और रोहित शर्मा की शर्मा ही ऐसे बल्लेबाज हैं जिन्होंने एक देश के खिलाफ सौ या इससे अधिक छक्के जड़े हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर आठ, किस देश की सेना ने स्वदेशी रूप से विकसित guided multi launch rocket system Fateh one का सफल उड़ान परीक्षण पूरा किया है? वह देश है कौन सा है? वह देश वह देश है पाकिस्तान। विकल्प नंबर दो आपका यहाँ पर राइट आंसर है। पाकिस्तान सेना ने सफलतापूर्वक स्वदेशी रूप से विकसित माइडेड guided guided multi launch rocket system Fateh one का सफल उड़ान परीक्षण पूरा किया है। फतेह वन हथियार प्रणाली दुश्मन के इलाके पारंपरिक आयुध ले जाने में सक्षम है। पाकिस्तानी सेना के अनुसार फतेह वन हथियार प्रणाली एक सौ चौवालीस किलो एक सौ चालीस किलोमीटर की सीमा तक लक्ष्य को मार सकती है। आज का ये आपका पिछले वीडियो का चैलेंज प्रश्न कि किस राज्य में सड़कों की सबसे ज्यादा लंबाई है, तो सबसे जो है लंबाई सड़कों की लंबाई सबसे ज्यादा है किस शहर में है, किस राज्य में है, यह पूछा है। तो वह राज्य है आपका क्या है राज्य? यूपी, उत्तर प्रदेश आपका यहाँ पर राइट आंसर है। उत्तर प्रदेश आपका सही आंसर है। यहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं अभी फिलहाल में योगी आदित्यनाथ जी हैं। और अगर बात करें राज्यपाल की तो आनंदीबेन पटेल जी हैं यहाँ की राज्यपाल, और यहाँ की जो उत्तर प्रदेश की जो राजधानी है वह लखनऊ उत्तर प्रदेश की राजधानी है। आज का चैलेंज प्रश्न है आपका, भारत में विद्युत आपूर्ति सबसे पहले कहाँ शुरू हुई थी? आज का चैलेंज प्रश्न, चार विकल्प आपके यहाँ पर उपलब्ध है, आंसर बनता है कमेंट में आपके लिए लिखना है, विस्तृत लिखना है। भारत में विद्युत आपूर्ति सबसे पहले कहाँ शुरू हुई? कोलकाता, दार्जिलिंग, मुंबई या चेन्नई? चार विकल्प है, आंसर आपके लिए कमेंट में लिखना है, विस्तृत लिखना है ताकि आपके लिए याद बना रही। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। सभी लोग वीडियो को लाइक कर लें, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी सबसे पहले आपके यहाँ तक पहुंचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना है और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। और पीडीएफ के लिए आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाएं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में आपके लिए डाल दी गई है, तो वहां से आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी लोगों के लिए धन्यवाद। जय हिंद।